जय हिंद दोस्तों, आज इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ई-डिस्ट्रिक्ट पोर्टल बहुत लंबे समय से बंद चल रहा था, उसको अब ओपन कर दिया गया है। ओपन होने के बाद उसमें कुछ प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही हैं, जैसे कि आप जो भी डॉक्यूमेंट बनाते हैं उन डॉक्यूमेंट को आप व्यू देख नहीं सकते, आपका बना हुआ है नहीं बना हुआ है, मतलब इनबॉक्स जो आपका होता है ये अभी सर्वर एरर इन दिखा रहा है। उसी हिसाब से आप देखेंगे राशन कार्ड को अप्लाई जो करते हैं उस लिंक को ओपन करने पर कोई भी एक्टिविटी नहीं होती है, वो अभी बंद चल रहा है। और इस पोर्टल में क्या बदलाव किए गए हैं और ओपन होने के बाद इसमें कैसे ये सॉल्यूशन होगा, चलिए इस वीडियो में ब्राउज़र ओपन करेंगे और सर्च बार में सर्च करेंगे e-district.
आप कोई बताने वाले हैं।
आपको इस कंडीशन से e-district यहाँ टाइप कर देना है। e-district टाइप करने के बाद सर्च करेंगे, आपको एक लिंक मिलेगी e-district उत्तर प्रदेश। आपको यहाँ पर एक बार सर्च करना है। आप यहाँ जैसे ही आप एक बार क्लिक करेंगे आपके सामने ये अभी पोर्टल ओपन होने वाला है, थोड़ा वेट करेंगे, ये इस कंडीशन से ओपन हो जाता है। अगर आप इस पोर्टल को अपने मोबाइल फ़ोन में खोल रहे हैं तो आप यहाँ पर थ्री डॉट पर जाएंगे और एक बार इसे डेस्कटॉप साइट कर लेंगे, तभी ये सही से ओपन होगा। चलिए मैं यहाँ डेस्कटॉप साइट कर ले रहा हूँ। आपको यहाँ एक पॉपअप दिखेगा और इस पॉपअप में लिखा हुआ है storage hardware old data restoration is still my apply for income certificate, caste certificate, domicile certificate. तो दोस्तों ये डाटा जो है यहाँ से हटाया जा रहा है। अब जब, जब तक ये पॉपअप यहाँ से डिलीट नहीं होगा, मतलब हटेगा नहीं, तब तक आप का ये पोर्टल सही से काम नहीं करेगा। अभी यहाँ पर एरर आ रहा है, चलिए इसको यहाँ से क्लोज करेंगे और यहाँ पर आप e-district लॉगिन वाले लिंक पर जाएंगे। दोस्तों सिटीजन लॉगिन पहले ही इस पोर्टल को ओपन कर दिया गया था। हम यहाँ e-district पोर्टल को लॉगिन करेंगे, आप यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने इस कंडीशन से e-district उत्तर प्रदेश है एन आई सी, ये इस कंडीशन से पोर्टल ओपन होगा। और आप यहाँ थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे और अपनी आईडी पासवर्ड डालेंगे। यहाँ पर अपनी आईडी, यहाँ पर सीएससी चूज करेंगे, पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा कोड यहाँ फिल करेंगे। उसके बाद आप नीचे सबमिट पर क्लिक करेंगे। चलिए मैं यहाँ डाल देता हूँ। मैं यहाँ लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के कैप्चा कोड फिल करके यहाँ सबमिट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस कंडीशन से ये पोर्टल ओपन हो जाएगा। आपको ये पॉपअप दिखेगा, इस पॉपअप को आप फिल कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ से इसको डिलीट कर सकते हैं। आप थोड़ा नीचे करेंगे और आपको यहाँ एक क्लोज का ऑप्शन दिख रहा है, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से इसको डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों आपको मैंने बताया था कि आप यहाँ पर इनबॉक्स देखेंगे तो आपको इनबॉक्स में ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है। आप इनबॉक्स पर क्लिक करेंगे, अब आप अपना डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर जाएंगे, आपको अपना डॉक्यूमेंट जो भी है आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे जो आपका डॉक्यूमेंट है। आप चलिए यहाँ पर इनकम चूज करते हैं। उसके बाद आप शो पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने server error in e district application इस कंडीशन से दिखाई दे रहा है। उसके बाद आप यहाँ पेंडिंग पर जाएंगे, पेंडिंग पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस कंडीशन से आपके डॉक्यूमेंट देखने के लिए वैसी ही लिस्ट खुल जाती है जैसे कि पहले खुलती थी। अब आप यहाँ से कोई सा भी अपना डॉक्यूमेंट चूज करेंगे जो आपने डाले हैं, वहाँ क्लिक करेंगे तो आपके inbox में कोई भी डाटा नहीं है। कहने का मतलब यह डॉक्यूमेंट आपके बन गए हैं, अभी इनबॉक्सिंग अपलोडिंग चल रही है। तो थोड़ा दोस्तों यहाँ पर आपको वेट करना होगा, ये एरर अभी आपको दिख रहा है। आप स्टेटस देख सकते हैं, यहाँ से अपना स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं, रिसिप्ट ले सकते हैं, अभी सारा काम हो सकता है। और दोस्तों आप होम पर जा कर के अपने डॉक्यूमेंट अप्लाई भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ होम पर क्लिक करता हूँ, आप कोई सा भी डॉक्यूमेंट अप्लाई कर सकते हैं। जैसे जाति प्रमाण पत्र पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से अपना डॉक्यूमेंट यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। पहले जो डॉक्यूमेंट पड़े हुए हैं उनको अपलोडिंग किया जा रहा है, इस वजह से आपको थोड़ा वेट करना है। अभी वो डॉक्यूमेंट आप यहाँ से अपलोड नहीं कर सकते। जैसे कि मैंने बताया राशन कार्ड पे आप एक बार क्लिक करेंगे, राशन कार्ड की जैसे विभागीय एकीकरण सेवाएं आवेदन करें, ऐसे से आप यहाँ क्लिक करेंगे तो अभी ये भी आपकी लिंक ओपन नहीं हो रही है। तो अभी जो डॉक्यू अभी आपका पोर्टल ये अभी जल्द में ही ओपन किया गया है, इस पर अभी थोड़ा एरर है। और जो पॉपअप शुरू में दिख रहा था उस पॉपअप को डिलीट होते ही, मतलब उस पॉपअप को हटते ही आपकी आईडी जब लॉगिन होगी तो आपका पूरा प्रोसेस पहले की तरह काम करने लगेगा और ये आईडी सही से काम करने लगेगी और आप पहले की तरह वर्क कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।